नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कोरोना का जो डेल्टा वेरिएंट है वो भारत में ही नहीं, अगर देखा जाए तो दुनिया के कई देशों में काफ़ी कहर मचाया हुआ है। यानी ये डेल्टा वेरिएंट कितना खतरनाक है, तो इन्हीं से संबंधित चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आप में से जो भी नए हैं हमारे इस चैनल में, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। दोस्तों, कोरोना के दूसरी लहर में आप में से ज़्यादातर लोग देखे होंगे कि आस पड़ोस में कई लोग बीमार थे और काफ़ी लोग बुखार से पीड़ित थे, सब लोग को कुछ ना कुछ बीमारी पकड़ा हुआ था। तो हालांकि जो डॉक्टर थे इसको मतलब टाइफाइड के नाम से इलाज तो कर दिए, लेकिन अगर देखा जाए एक्चुअल की बात करें तो ये कोरोना का डेल्टा वेरिएंट था जो भारत में काफ़ी कहर मचाया हुआ था। दोस्तों, कोविड नाइन्टीन का जो डेल्टा वेरिएंट है, इसकी उत्पत्ति की बात करें तो इस वेरिएंट की उत्पत्ति भारत में ही हुई। इसके बाद ये वायरस धीरे-धीरे दुनिया के कई देशों में फैल चुका है और हर देश में ये काफ़ी खतरनाक रूप भी ले चुका है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोविड नाइन्टीन के डेल्टा वेरिएंट के जो स्वरूप है इसको काफ़ी चिंताजनक स्वरूप में शामिल भी कर दिया है। माना यह जा रहा है दोस्तों कि कोरोना वायरस के अब तक जितने भी वेरिएंट आए हैं उन सभी वेरिएंट्स में से डेल्टा वेरिएंट सबसे ज़्यादा खतरनाक और सबसे अधिक संक्रमणकारी वेरिएंट है। यूरोप के पहली लहर की बात करें, यानी यूरोप में जो पहली लहर, लहर आया था उसमें कोरोना का जो वेरिएंट था उसमें औसतन एक आदमी से तीन लोग संक्रमित होने की संभावना जताई जा रही थी। लेकिन इस डेल्टा वेरिएंट की बात करें तो इसमें औसतन एक आदमी से पाँच से आठ लोग संक्रमित हो सकते हैं। यानी इसमें आप देख सकते हैं कि इस वेरिएंट में कितना ज़्यादा स्प्रेडिंग है। दोस्तों, कोरोना वायरस के जो वेरिएंट है उसमें से कुछ वेरिएंट जो है वो है alpha variant, beta variant, gamma variant और डेल्टा वेरिएंट। और उसके बाद जो नया वेरिएंट आया हुआ है इंडिया में वो है डेल्टा प्लस वेरिएंट। तो यहाँ पे जो Alpha Variant की बात करें तो ये Alpha Variant की सबसे पहला मामला सितंबर 2020 में ब्रिटेन में आया था और ये मूल कोरोना वायरस का जो वेरिएंट था उससे 30 से 70 फीसदी अधिक घातक था। हालांकि ये वेरिएंट जो था यानी Alpha Variant, इसमें वैक्सीन पूरी तरह से कारगर पाई गई थी। यानी इस वेरिएंट जो था Alpha Variant में वैक्सीन लगाने से पूरी तरह से आदमी सुरक्षित था। अब हम लोग बात करने वाले हैं Beta Variant के बारे में। Beta Variant का सबसे पहला मामला जो आया था वो दक्षिण अफ्रीका में आया था और ये भी वेरिएंट अगर देखा जाए यानी कोरोना वायरस के मूल वेरिएंट से ये और ज़्यादा खतरनाक था, यानी अल्फा से भी ये ज़्यादा घातक है। और इस वेरिएंट की बात करें तो इसमें वैक्सीन लगाने के बाद भी जो एंटीबॉडी बॉडी में डेवलप होता है उसको भी ये चकमा दे दे रहा था, यानी Beta Variant अल्फा से ज़्यादा खतरनाक था।
अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों gama variant की। gama variant का सबसे पहला मामला जो सामने आया था वो नवंबर 2020 में ब्राज़ील में आया था और ये भी वेरिएंट जो था gama variant, यानी अल्फ़ा और बीटा से ज़्यादा खतरनाक, यानी अगर देखा जाए तो हर वेरिएंट अपने पुराने वेरिएंट से ज़्यादा खतरनाक है और ज़्यादा संक्रमित संक्रमित होने की भी संभावना इसमें ज़्यादा रहती है। तो gama variant की बात कर रहे हैं तो इस वेरिएंट में भी वैक्सीन अगर लगाते हैं तो ये वैक्सीन को चकमा दे सकता है। यानी कई ऐसे मामले आए हैं जब वैक्सीन लेने के बाद दोबारा से संक्रमित पाया गया है। अब हम लोग बात करने वाले हैं डेल्टा वेरिएंट के बारे में। तो डेल्टा वेरिएंट का सबसे पहला मामला जो था वो अक्टूबर 2020 में सबसे पहला मामला हमारे देश यानी भारत में ही आया था, भारत के महाराष्ट्र में। तो ये वेरिएंट जो था दोस्तों डेल्टा वेरिएंट, तो डेल्टा वेरिएंट अब तक के कोरोना के जितने भी वेरिएंट हैं यानी सबसे अपग्रेड वर्जन है ये। और इस वेरिएंट में अगर देखें तो इसमें आदमी को मतलब संक्रमित होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, इसका स्प्रेडिंग भी बहुत ज़्यादा है। यानी औसतन अगर देखा जाए तो ये एक व्यक्ति 8 से 10 लोगों को संक्रमित कर सकता है ये डेल्टा वेरिएंट। भारत में कोरोना महामारी की दूसरी लहर में जो सबसे ज़्यादा कहर मचाया गया था वो डेल्टा वेरिएंट के वजह से ही हुआ था। हालांकि इस डेल्टा वेरिएंट को लोग कोरोना महामारी ना करके टाइफाइड बीमारी के रूप में इसको इलाज भी किए, लेकिन एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये कोरोना का डेल्टा वेरिएंट का ही रूप था, जिस वजह से भारत में दूसरी लहर में जितने भी हर घर में हर लोग बीमार पड़े वो डेल्टा वेरिएंट का ही एक कारण था। इस बीच यह वायरस म्यूटेंट होकर डेल्टा से डेल्टा प्लस में तब्दील हो चुका है और डेल्टा की तरह डेल्टा प्लस के भी सबसे पहला मामला भारत में ही सामने आया है। अब हम लोग बात करने वाले हैं डेल्टा प्लस वेरिएंट के बारे में। डेल्टा प्लस वेरिएंट जो है दोस्तों बेसिकली डेल्टा वेरिएंट जो था उसी का एडवांस रूप है, यानी विकसित रूप है। जिस प्रकार एंड्रॉयड फ़ोन में नॉगट था, उसके बाद फिर ओरियो आया, फिर पाई आया, तो उसी प्रकार डेल्टा वेरिएंट भी अपना स्वरूप लगातार एडवांस कर रहा है, खुद को मॉडिफाई कर रहे हैं। उसी प्रकार डेल्टा के बाद ये डेल्टा प्लस वेरिएंट आ चुका है। और ये डेल्टा प्लस वेरिएंट अगर दोस्तों भारत में ही इसका सबसे पहला मामला जो आया वो भारत में ही आया। हालांकि डेल्टा प्लस वेरिएंट अब तक कितना खतरनाक है इस बात की पूरी तरह से पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन लगातार वैज्ञानिक जो है वो जीनोम सीक्वेंसिंग के जरिए इस डेल्टा प्लस वेरिएंट का अध्ययन कर रहे हैं। कैसे बना delta plus variant? Delta plus variant delta variant यानी कि B point one six one seven point two strain के म्यूटेशन से बना है। म्यूटेशंस का नाम के फोर वन सेवन एन है। कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन में यानी पुराने वाले वेरिएंट में थोड़ा बदलाव हो गया है। क्या है spike protein? Spike protein virus का वह हिस्सा होता है जिसकी मदद से वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करता है और हमें संक्रमित करता है।
दोस्तों, डेल्टा प्लस वेरिएंट का सबसे पहला मामला भारत के मध्य प्रदेश के भोपाल में सामने आया था, जब चौंसठ साल के एक महिला में इस वेरिएंट का पहला मामला मिला था। देश के 10 सबसे बड़े लैब जो कोरोना वायरस के जो जीनोम सीक्वेंसिंग के जरिए कोरोना वायरस का लगातार अध्ययन कर रहे वैज्ञानिक, उनमें 10 लैब में से कुछ लैब है बेंगलुरु, पुणे, हैदराबाद और नई दिल्ली के लैब शामिल हैं, जो लगातार वैज्ञानिक यहां पर जीनोम सीक्वेंसिंग के जरिए नए वेरिएंट का लगातार अध्ययन कर रहे हैं। दोस्तों, डेल्टा वेरिएंट से पूरे देश और विदेश में भी मची खलबली के बीच वैज्ञानिक अभी से काफ़ी चिंतित है, क्योंकि इसका जो अपग्रेड वर्जन यानी डेल्टा प्लस वेरिएंट कैसा रंग दिखाएगा, क्या इसमें होगा, इसको लेकर वैज्ञानिक अभी से काफ़ी चिंतित है। क्या यह डेल्टा वेरिएंट से ज़्यादा खतरनाक हो सकता है या फिर इसमें वैक्सीन को भी ये वायरस चकमा दे सकता है। डेल्टा वेरिएंट की बात करें तो डेल्टा वेरिएंट में जहां हर ह्यूमंस बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल लगातार घट जा रहा था, तो हालांकि डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर वैज्ञानिक चिंतित है कि इसमें आखिर क्या होगा, यानी इसमें डेल्टा प्लस वेरिएंट इसमें क्या रंग दिखाएगा, अपना क्या असर करेगा, इसको लेकर वैज्ञानिक अभी से काफ़ी चिंतित है। दोस्तों, इससे जुड़ी जो भी जानकारी होगी, लेटेस्ट अपडेट हम आपको वीडियोज़ के माध्यम से लेते आएंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.